नमस्कार दोस्तों, प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने एक लेटर के साथ लोगों से फीडबैक और सुझा मांगने वाले विक्सित भारत संपर कभ्यान के एक वाटसप मेसेज ने विवाद खरा कर दिया है। विपक्षी दल के नेताओं ने प्येम मोदी पर राजनितिक परचार के लिए सरकारी डेटाबेस और मेसेजिंग एप के दुरूपयों कारूप लगाया है। आएए बताते हैं क्या है पुड़ा मामला। परधान मंत्री नरिंद मोदी की ओर से देश की जनता के पास एक वाटसप मेसेज भेजा गया है। इस पर विपक्षी ने तब भढ़क गया है और इसे अचार सहीता को उलंगन करार दिया है। दरसर परधान मंत्री मोदी ने लोगों को वाटसप पर मेसेज भेज कर जनता से विक्सित भारत के निर्मान के लिए समर्थन मांगा। विपक्ष के कुछ सांसदों ने निर्वाचन आयोग से इसी पत्र को लेकर पीम मोदी के खिलाफ कारवाय की मांगी। उनका कहना है कि यह कदम अचार सहीता का गोर उलंगन। कॉंग्रेस के वरिष्ट सांसद ससी थरूर ने विदेश में रहरे लोगों को परधान मंत्री का पत्र भेज़े जाने पर गोपनियता का मुद्दा उठाने वाल एक व्यक्ति के पोस्ट सोसल मीडिया एक्सपर ठेग किया। उन्होंने कहा क्या निर्वाचन आयोग सत्तारूर दल को पक्षपात पूर्ण राजनतिक हितों की पूर्ती के लिए सरकारी मसीनरी और सरकारी डेटा का इस तरह से जबरदस्ती जुरुपयोग पर ध्यान देगा। कॉंग्रेस नेता मनिस्तिवारी ने भी सोसल मीडिया प्लेटफर्म एक्सपर वह वाटसप संदेश पोस्ट किया जिसमें वह पत्त सलगन है जो उनके फोन पर प्राप्थ हुआ था। तिवारी ने कहा यह अंचहा वाटसप संदेश कल देरात 12 बच कर 9 मिनट पर आया। ऐसा लगता है कि यह एलेक्रोनिक और आईटी मंत्राले से आया है क्या यह अचार सहीता और नीशता के अधिकार दोनों का खुला उलंगर नहीं है। उन्होंने यह सवाल किया मंत्राले को मेरा मुवाइल नंबर कहा समिला और यह अनाधीकरित रूप से किस डेटाबेस तक पहुँच रहे हैं। त्रिन्बुल कॉंग्रेस सांसद साकेद गोखले ने आड़ोप लगाया कि पिछले दो दिनों में नौकेवल भारत बलकि दुनिया भश से आये लोगों को मोधी और बीजेपी को बढ़ावा देने वाला यहा विक्सित भारत वाटसप संदेस भेजा गया है। उन्होंने कहा कि निर्वाचन आयोग को इस पर कारवाई करनी चाहिए। अभी क्लिक फिलाल इतना ही। आपका इस मुद्धे पर क्या विचाहर है हमें कमेंट सेक्शन जुरू बता है। और इसे तमाम जानकारियों के लिए रहे हम से और देख तेरे क्लिक इंजिए।